मित्रों केलाश्पदी मिश्टर जी पार्टी के प्रथम पंक्ती के नेता थे केलाश्पदी मिश्टर जी पार्टी के प्रथम पीड़ी के नेता भी थे उन्होंने अपना जीवन और अपना बाल लेकाल अगर आजादी की लड़ाई में फ्रीडम फाइट में और क्विट इंडिया मूवमेंट में लगाया तो आजादी के आने के साथ साथ उनका संपर्क राश्ट्रिय स्वहिम सेवक संग से हुआ और 1945 में वो राश्ट्रिय स्वहिम सेवक संग के प्रचारट के रूप में उन्होंने जीवन को अपनी द्रिष्टी और जीवन को अपना समर्पन राश्ट्रिय स्वहिम सेवक संग की विचारधारा को दिया संगठन के विस्तार के लिए संगठन में बाद में उनको जनसंग में काम करने का मौका मिला तो पार्टी के एक्स्पैंशन के लिए और बाद में भारतिय जन्ता पार्टी के लिए उन्होंने सारा जीवन लगा दिया और पार्टी के आज ये जो हम सुरूप देख रहे हैं उसके दधीची के रूप में नीव में केलाश पती मिश्टर हमको दिखते हैं इस बात को हमको ध्यान में रखना चाहिए मित्रों एक बात और हमको ध्यान रखनी चाहिए जब केलाश जी राजमेतिक शेत्र में काम कर रहे थे तो उस समय खोने को सब कुछ था पाने को कुछ नहीं था यह आज का महौल नहीं था कि हम सोच सकें कि कभी हम MLA बन जाएंगे कभी हम MP बन जाएंगे कभी हमारी सरकार आएगी वो समय ऐसा था जब पाना तो दूर खोने के लिए तैयार रहना पड़ता था ऐसी परिस्टिती थी और ऐसे परिस्टिती में कैलाज जी ने अपना सारा जीवन लगाया और पार्टी को इस विराट विरिख्ष के रूप में उन्होंने हम सब लोग को अपने जीवन में लगा करके हम सब को दिया है मैं यहाँ यह भी कहना चाहूँगा कि वो पार्टी के बिहार के भीश में पितामा था उन्होंने अपने आपको समर्पन करके सैक्रिफाइस करके यह छोटी खटा नहीं है जब राज्यसवा के लिए उनका नाम तय हुआ तो उन्होंने बड़े सहर्ष कहा मुझे संगठन में रहने दीजिये और हमको धलितों में काम को आगए बढ़ाना है कामेश और बासवान को राजसभा में भेजिए इस तरह की बत उन्होंने कही थी आप याद कीजिए यह वाता वरन हमारी पार्टी में ही हो सकता है किसी और पार्टी में नहीं हो सकता है और इस तरीके के उधारंग कैलाज पती मिश्र ही दे सकते हैं इसलिए उनसे हमको प्रेड़ना लेना और प्रेड़ना के साथ हम अपने काम को ताकत दे इसकी आवशक्ता हो मैंने शायद पिछली बार भी बताया था लेकिन मैं दोहराना चाहूंगा मेरी उमर ग्यारा साल बारा साल की होगी 1971 का चुनाओ था जहां तक मुझे याद पड़ता है कि वो पटना लोकसभाकी सीट का चुनाओ उन्होंने 1971 में लड़ा था और उनका अक्सर हमारे घर आना जाना होता था वो जनसंग की टोपी पहन करके दिये का निशान था वो हमारे घर आए मैं छोटा था कौटुहल वर्शन ने पूछा कि कैसा चल रहा है क्या चल रहा है उन्होंने का हम चुनाओ जीतेंगे जनसंग आगे बढ़ेगा मैंने जो पडोस पे सुना था और वो बच्चे ही थे हमारे साथ ही वो भी पडोस में जो सुनते हैं तो मैंने उसे कहा कि हमारी स्थिती अच्छी तो होगी लेकिन शायद जीतना संभव नहीं होगा उस समय मुझे याद है कि अलाज जी ने कहा था हम विचारधारा के लिए लड़ते हैं और विचारधारा के लिए हम समर्पित रहते हैं यह तो पढ़ाओ है पूर्ण विराम नहीं है आगे और बढ़ेंगे और हम जीवन में सफल होंगे मैंने उनसे एक और प्रश्न पूछा था कि आप सभी सीटों पर क्यों लड़ रहे हो क्योंकि उस समय जब विधान सभा का चुनाओ आया था तो सभी सीटों पर चुनाओ हुआ था तो उन्होंने उत्तर दिया था कि जीतना तो संभव नहीं होगा लेकिन दिया का निशान घरगर पहुँचाएंगे इसलिए हम काम करेंगे मैं आपको ये सारी बाते इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आज जब हम बापू सभागार में इतनी बड़ी संक्या में दुनिया की सबसे बड़ी राजनितिक दल के रूप में बैठे हैं तो हमें यार रखना चाहिए कि किन महानुभावों ने अपना जीवन लगा दिया जिसके कारणा आज हम यहां पर आकर के खड़े ही उन ददीचियों को हमको भूलना नहीं चाहिए उनके जीवन से हमको प्रेणा लेनी चाहिए जिस तरीके से उन्होंने विचारदरा की बात कहें तो वो अपने आप में एक संस्था थे मैं सभी का नाम नहीं ले सका सभी अध्यक्षों का और मैं देख रहा हूं कि जब अध्यक्षों को मैंने देखा तो यहां भी अध्यक्ष दो पीडियों के अध्यक्ष तो यहां मुझे दिखते हैं और यह सभी अध्यक्स कैलाज पती मिश्टा जी के हाथों के बनाए हुए कारे करता है ये भी हमको समझना चाहें कितनी लंबी तफस्या रही इसलिए मैं कहता हूं कि कैलाज जी अपने आप में एक संस्था थे एक इंस्टिकूशन थे और उन्होंने दलितों के लिए आज ये जातियता क कि बात जंगन्ना की बात हर एक तरिके से होती है कैलाज जी ने समाज के सभी वर्गों को बराबर से आगे बढ़ाने का काम किया और एक माला में पिरोने का काम किया तो कैलाज पती मिश्टिक जी ने किया मुझे याद है वो बिहार के फाइनांस मिनिस्टर थे जब करपू के लिए और सोशल सामाजिक नियाए के लिए कैलाज जी हमेशा लड़ते रहे मुझे याद है कि आज भारतिया जल्टा पार्टी जिसमें सभी समाज के लोग नेत्रतु कर रहे हैं इसकी नीव किसी ने रखी है तो कैलाज पती मिश्र ने रखी ये बात भी हमको ध्यान में र अपना जीवन लगाया वही भारतिये जन्ता पार्टी की सोच विचारधारा द्रिष्टी कारे करने का तरीका उसी को उन्होंने आगे बढ़ाया ये अंतोदे अंत वाले का अंत व्यक्ति समाज में खड़ा हुआ अंतिम पाहिदान पे व्यक्ति उसकी चिंता हो इसको किसमें रखा था ये पंडित दीन द्यालु पाध्याजी के एकात्म मानवाद से निकला हुआ अंतोदे था और इसको आगे मोधी जी ने बढ़ाया सबका साथ सबक का विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास इसको करके दिया तो नरेंडर मोधी जी ने करके दिया गाओं गरीब वंचित पीडित सोशित दलित महिला यूवा किसान सबको सशक्ति करण के साथ समाज में खड़ा करो इस उद्देश्यों को ले कर के पिसले दस साल से प्रधान मंत्री मोदी जी कारे में जुटे मैं ठीक बोल रहा हूं कि नहीं बोल रहा हूं मैं ठीक बोल रहा हूं कि नहीं बोल रहा हूं मित्रों ये सबका साथ सबका विकास ये नारा नहीं है ये हमारे जीवन में कारे करने का लक्ष है आप बताएए प् महिलाओं का सर्शक्ति करन किया है की नहीं किया है आप बताएए सवाश्चा भ्यान में बारा करोड बैनों को इस घर दे करके महिलाओं को इस देने का काम मौदी जी नहें किया आप बताएए ये सोभागिये योजना के तहट कोई भी घुर बिना बिजली के न रह जाए इसका काम प्रधान मंतरी मोदी जी ने किया की नहीं किया मैं इसलिए आप से कह रहा हूँ आप बताइए प्रधान मंतरी गरीब कल्यान अन्योजना में 80 करोड की जनता को 5 किलो गेहूं या 5 किलो जावल ताकि भारत का कोई भी व्यक्ति भूका न सोय इसकी विवस्ता की की नहीं की ये सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास उसका जीता जागता ये रास्ता है इसको हमको समझना चाहिए और इसलिए और इसलिए धन्यवाद इसलिए मैं ये कहता हूँ आप बताईए पिछले दस साल यू पिय की सरकार में ये नारी सशक्तिकंड विदेख ये पार्लिमेंट में पढ़ा रहा की नहीं पढ़ा रहा किसी ने इसको सुद ली प्रदान मंत्री मोदी जी ने तीन दिन के अंदर नारी सक्ति वंदन विदेख लाकर के उनको रिजर्वेशन देने का काम किया तो प्रदान मंत्री मोदी जी ने किया मैं महिलाओं को बढ़ाई देता हूँ मैं नारी सक्ति को वंदन करता हूँ एक बहुत बड़ा कदम उठाया गया है और आगे चल करके आपको खुशी होगी कि दो हजार उनत्तिस में जो पार्लिमेंट बनेगी और जो विदान समये 27 के बाद बनेगी उसमें महिलाओं को आरक्षित सीट से चुन के आने का मौका मिलेगा इस तरीके की परिस्टिती में इसलिए जब मैं कहता हूँ गाओं गरीब वंचित पीडित सोशित दलित महिला युवा सब के लिए काम करने का काम प्लान मंतरी मोदी जी ने किया है अभी आजकल बहुत ज़्यादा चर्चा हो रही है बैक्वर्ड बैक्वर्ड ओबीसी हम वो लोग है और कैलास पती मिश्टर जी उन लोगों में से हैं जिन्होंने ओबीसी की लड़ाई को धर्ती पर अपने नित्र तुम्हे लड़ा और कहने के लिए नहीं कह रहा हूँ याद कीजिए कॉंग्रेस पार्टी को क्या नहतिक अदिकार है कॉंग्रेस पार्टी ने काका कालेलकर का रिपोर्ट बताईए उसको रिजेक्ट किया था कि नहीं किया था उसके बाद मुरार जी देसाई ने मंडल कमिशन लगाया मंडल कमिशन की रिपोर्ट आई इंद्रा गांदी और राजीव गांदी दोनों रिपोर्ट पर बैठे रहे की नहीं बैठे रहे कुछ नहीं किया विश्वनात दाप सिंग ने आकर कि उसके बाद रिजर्वेशन दिया और आपको जानकर के अश्र होगा कि 1992 के बाद 1992 में जब सुप्रीम कोट ने कहा कि OBC को केंद्रिये सर्विस में नौकरी में ले रिजर्वेशन होना चाहिए तब जाकर के रिजर्वेशन 1995-1996 में हुआ और ये लोग आजकल OBC के चैंपियन बने हुए आप बताए OBC कमिशन को समवेधानिक दरजा देने का काम नरेंदर मोदी जी की सरकार ने किया नहीं किया क्यों कॉंग्रेस पार्टी क्यों выпуск जिसमें लालू भी थे जिसमें बाकी लोग भी थे क्यों उन्होंने OBC को समवेधानिक दरजा नहीं दिया आज OBC की बात करते हैं मैं ये सारी बातें आपके सामने इसलिए रखना हूँ कि मोदी जी के नित्रत में जिस तरीके से OBC की चिंता की गई है OBC को आगे बढ़ाने का काम किया है वो हम सब लोगों को ध्यान में रखना चाहिए मैं बिहार की बात भी करना चाहूँगा मेरा बिहार से लंबा संबन रहा है मैंने बिहार को मुसीबत में देखा है मैंने बिहार में नित्रत को किस तरीके से समझोता करते हुए लोगों को हितों के खिलाफ काम करते हुए वो भी मैंने देखा है मैंने वो भी समय देखा है जब कॉंग्रेस पार्टी को एक तरफा समर्थन मिलता था और कॉंग्रेस पार्टी लोगों के हित के सिवाए हित के से अलग हट करके अपने भरष्टाचार में लगी हूँ थी मैंने वो भी दिन देखे हैं जब सामाजिक न्याय का नारा लगा करके आने वाले लोग अपने परिवारों के और अपने घरों में अपने तिजोरियों में धन भरने के सिवाए कोई काम नहीं किया वो समय भी देखा है लेकिन मैं ये गौरव के साथ कह सकता हूँ कि भारतिया जन्ता पार्टी के नेत्रतुने बिहार को हमेशा मुख्यधारा में लाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है ये बात मैं गौरव के साथ कह सकता है आप बताईए पहला All India Institute of Medical Sciences भारत रतन स्वर्गी अटल व्यार इवाजपई जी ने दिया था कि नहीं दिया था आप बताईए दूसरा All India Institute of Medical Sciences दर्भंगा में नरेंद्र मोदी जी ने दिया कि नहीं दिया मैं है स्वास्ट मंत्री था नितीश बावु से मांग मांग के ठagyah मंगल बावु बेठें यहां पर जमीन दे दो जमीन दे दो जमीन दे दो बोले मेडिकल कॉलेज के उपर ही बना दो मैंने का नहीं मुझे नहीं जगह चाहिए नहीं दिय जगह आज भी भारत सरकार का All India Social Medical Sciences दर्भंगा के लिए पैसा हरखा हुआ है जैसे ही आगे काम शुरू होगा उसको पूरा किया जाएगा यह हम आपके सामने बताएं आप बताएए प्रदान मंतरी मोदी जी ने एक हजार करोर रुपए पांच मेडिकल कॉलेज बनाने के लिए दिये की नहीं दिये आप बताईए च्छे सुपर स्पेशालिटी ब्लॉक के लिए आपको एक हजार करोड रुपए दो हजार करोड रुपए से ज़्यादा दिया कि नहीं दिया यहाँ दो पूर्व मंत्री बैठे हैं अशुनी चौवे जी और मंगल पांडे जी पूछिए इंसे केंद्र सरकार ने दिया सुपर स्पेशालिटी ब्लॉक के लिए दिया और अभी पंद्रवे फाइनांस कमिशन में भी छे हजार सत्रा करोड रुपए देने का काम भारत सरकार ने दिया यह हमको ध्यान में रखना चाहिए लेकिन हमारे यह यहां का नित्रतों जो भ्रस्ता चार से उपर से नीचे आकट डूबा हुआ है भाई को भाई से लड़ाओ तुष्टी करन की राजनीती करो इसमें मस्त है व्यस्त है ऐसी सरकारों को गुडबाय कहने का समय आ गया है और भारतिये जंता पार्टी को लाने का समय आ गया है मैं यहां अभी जैप्रकाश जी के निवास्थान पर जाओंगा मुझे याद है मेरा बच्पन जैप्रकाश नरायन के अंदोलन के समय गुज़रा था मुझे याद है कदम कुवा में मैं जैप्रकाश नरायन के घर के आज पास कभी न कभी किसी न किसी बहाने आया करता था सुशील मोदी जी रवी संकर जी राजंदर गुपता जी अश्वनी चौबे जी ये सब लोग उन दिनों जैप्रकाश नरायन जी के सानिध्य में आंदोलन को आगे बढ़ाने का काम कर रहे था मुझे याद है कि उसी समय लालू और नितीज जी भी कदम कुआ के चक्कर लगाया करते थे आज मैं सोचता हूँ क्या से क्या हो गया कहां से चले थे और कहां पहुँच गए स्वर्गे जैप्रकाश नरायन इंद्रा गांदी जी के विरोधी थे यह लालू जी ने अपनी बेटी का नाम मीशा यह मेंटेनेंस ऑफ इंटेनल सेक्यूरिटी एक्ट में वो बंद थे तब रखा था जिन्होंने अपनी जवानी विचारधारा के लिए लड़ने के लिए तै किया था वो समझोते में आकरके आजकल उसी इंद्रा परिवार की चौथी पीड़ी के साथ गलबाईया कर रहे हैं और उनका स्वागत कर रहे हैं ये भी मुझे देखने का मौका में मैं सोचता हूँ राजनीती भी कैसी चीज है कुर्सी भी कैसी चीज है समझोता करते करते कहां पहुंच गए हैं यही पत्ना की धरती पर तुम सोनिया और राहूर को स्वागत करने के लिए खड़े हो गए हैं यही विचारधारा की लड़ाई थी इसलिए तुमने अपनी जवानी दी थी इसलिए तुम मेंटेरेंस ऑफ इंटेर्नल से केरोटी आक्ट में गए थे लेकिन सत्ता और सत्ता के साथ सत्ता सुख इसके साथ समझोता करने वाले यह लोग इनकी राजनितिक विचारधारा कहां से चली और कहां पहुंच गई कहां से संपूर्ण ग्रांत आज कर यह इंडि एलाइंस की बात हो रही है आप जानते हैं ना इंडि एलाइंस जानते हैं यह जो इंडि एलाइंस है यह तीन आधार पर खड़ा है पहला परिवारवारा दूसरा bruteした चारड़ और तीसरा तुष्टी करा अब देखिए मैं आपके सामने भारत का नकशा खीच के बताना चाहता हूँ जम्मू कश्मीर कौन है फारूक अब्दिल्ला उमर अब्दिल्ला बाप बेटा पीडीपी कौन है पहले मुफ्ति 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 आप नीचे आईए आप देखेंगे शिरुमनिय क्याली दल प्रकाश सिंग बादल और सुखवीर बादल बा सबसे बड़ा प्रदेश है भारतिय जनता पार्टी किसे लड़ रही है समाजवादी पार्टी से मुलायम सिंग अखिलेश और डिंपल फुल्श्कॉप बस परिवार मैं यहां खड़ा हूँ बिहार में कौन है सामने लालू तेजश्वी मीसा बाकी छुट्टी बंगाल मे किसे लड़ रहां पीशी भाइपो पीशी मतलब भुआ भुआ मतलब ममता और भाइपो मतलब भती जा भती जा कौन है अभिशे कौन यह परिवार से लड़ रहे हैं बाकी सब की छुट्टी यह परिवार बाद तुम हमारे परिवार को बचाओ हम तुमारे परिवार को परिवार की पार्टिया है और कॉंग्रेस में भी कौन है है सोनिया राहुल प्रियांका फुल स्टॉप ये सब परिवार की पार्टिया और मैं यहाँ दोवरा दोराना चाहता हूँ मेरे बातों का बहुत बुरा लगा था विपकषी दलों को मैं दोवरा recommend प्रजातंत्र परिवार बार्वाद को कभी भी परस्टरे नहीं देगा, विचार्धारा को परस्टरे देगा, इसलिए परिवारवाद पर्टियों का समाप्थ होना निश्चित। या आप मान करके चलिए मैं भरस्ताचार की बात करूंगा कॉंग्रेस पार्टी अकेली 12 लाग करोड रुपए का चूना लगाने वाले यूपिये की सरकार कॉंग्रेस पार्टी बरस्ताचार पे बरस्ताचार मुलाइम सिंग की पार्टी अखिलेश लैप्टॉप टैम माता ये तीनों ही तो कल बेल कराकर कर आए है न कल ही तो कराकर आए है चारा घुटाला ये सब बरस्ताचार से जुड़े हुए लोग हैं दूसरा इनका अधार बरस्ताचार उसी तरीके से अगर हम बात करें स्टैलिन की तो एक लाग चौतिस हजार करोड रुपर इनके इन साथ ये इंडी एलाइंस और क्या करेगा परिवार को शेवा करेगा और परिवार के साथ-साथ भ्रष्टाचार का पोर्ष्टन करेगा और भ्रष्टाचारियों को बचाने का काम हो यहीं इंडी एलाइंस का नतीजा है अगर मैं दिल्ली की आमाद्वी पार्टी की बात करू तो कली दूसरा विकेट भी गिर गया वहाँ संजे सिंग शराब घोटाले में अंदर हो गया ये सब भरस्टा चार में उपर से नीचे आकंट डूबे हुए लोग है और इसलिए मैं यहाँ पर कहना चाहूंगा कि अगर हम विकास के दृष्टी से देखे तो सिर्फ भारतिये जन्ता पार्टी है जो समाज में विकास को आगे बढ़ाते हुए देश को आगे ले जाने का काम कर रही है मैं यहाँ एक बात की और आपसे चर्चा करना चाहूंगा और बताना चाहूंगा कि जहां तक OBC का सवाल है जो मैंने पहले कहा चाहे शिक्षा में सेंट्रल स्कूल हो MBBS हो, MD की सीटे हो इसमें कुल मिला करके चार लाख बच्चों को OBC को एड्मिशन देने का काम किया तो नरेंदर मोदी जी की सरकार ने किया यह हमको जाने आज हमारे 27 OBC मंत्री है आज हमारे 85 OBC MPs है जितना कॉंग्रेस पार्टी के MP नहीं है उससे ज़्यादा हमारे OBC के MP है सामाजिक निया एलाने का काम तो भरतिय जन्ता पार्टी ने किया है 1358 ML में 27% ML OBC के है और उसी तरीके से 163 MLC में 40% हमारे MLC OBC के है यह हमको ध्यान में रखना चाहिए और यह इतनी वी स्कीमे हैं जन्धन योजना उजाला योजना उज्वला योजना यह सब सबसे ज़्यादा लाब OBC को हो रहा है इसलिए मैं यहाँ एक बात बड़े स्पस्टब्दों में कहे देना चाहता हूँ कि भारत की गरीबी सबसे बड़ी जाती है जो हमारे प्रधान मंतरी जी ने कहा है और गरीब की सेवा करने का काम पिछले 5 साल में प्रधान मंतरी मोदी जी ने 12 करोड से जादा गरीब लोगों को गरीबी रेखा से निकाल करके उनको मिडल इंचर्म ग्रूप में पहुँचा दिया और यह हम नहीं कह रहे हैं यह इंटरनाशनल मॉनिटरी फंड बोल रहा है लगब बारह प्रतिशत लोग आज गरीबी की रेखा से उपर उख चुके हैं और एक प्रतिशत लोग लेस देन वन परसंट एक परसंट भी ने लेस देन वन परसंट लोग अती गरीबी से निकल चुके हैं सिर्फ लेस देन वन परसंट हमारे अती गरीब रहे गए यह जो गरीब की सेवा चल रही है यही सबसे बड़ी जाती है इसी को सबहाल करके आगे बढ़ाना है और मजूती प्रदान करना है मैं एक बात बताना चाहता हूँ जब हम कहते हैं सरवांगीन विकास तो मोदी जी के नित्रत में अगर देश की धमक दुनिया में जी ट्वेंटी और अन्य तरीकों से पहुंची है वहीं भारत की चमक दक्षडी धुरुप पर पहली वार कोई लेंडर को उतारना का काम भी उनके नित्रत में हुआ है वो भी हमको ध्याना वो सेटलाइट का उतरना भी वहाँ पर लेंगे और उसी तरीके से गरीब का सशक्ति करन भी अगर हुआ है तो वह भी प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रत में भारतिय जंता पार्टी और एंडिये ने किया है इसलिए उसको साकार करने का काम आज भारतिय जंता पार्टी प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रत में कर रही है और मुझे बहुत अच्छा लगा समराठ जी का एक वक्त अवे उन्होंने कहा अब हम कंदे पर बैठाना छोड़ चुके मैं उनकी बात को याद रखूंगा समय आ गया है कि अब अपने कंदे मजबूत होकर के दो हजार चोबिस में संपूंता से हम चुनाओ जीते और दो हजार और दो हजार पच्छिस में को अपना कंदे पर और अपनी मजबूती पर विशुद भारतिय जंता पार्टी की सरका बनाए इसके लिए हम काम करें मित्रों मित्रों के इस जन्मशती इस जन्मशत इस जन्मशत अब्दी के इस जन्मशत अब्दी के स्वर्गिया कैलाजपती मिश्टर जी को सही मायने में शद्धांजली यही होगी कि दो हजार चोबीस में संपूर्ण एमपीज की सीट जीत कर हम दिल्ली में मोदी जी को फिर से प्लान मंतरी बनाएंगे और कैलाजपती मिश्टर जी को सची सद्धांजली वही होगी कि दो हजार पच्चिस में भारतिय जन्ता पार्टी का कमल खिलेगा और हमारी सरकार बनेगे बोलिए करेंगे ना करेंगे ना करेंगे ना करेंगे ना करेंगे ना करेंगे ना आपने मेरी बात सुनी आपका बहुत बहुत धन्यवाद बोलिए भारत मादा की भारत मादा की भारत मादा की भारत मादा की स्वर्गिय केलाजपती मिश्टर आमार रहें कर दो कर दो